और अब बात जी ट्वेंटी की कर लेते हैं। जी ट्वेंटी संगठन के वित्त व केंद्रीय बैंक के उप प्रमुखों की पहली बैठक के साथ ही वित्त मंत्रियों तथा केंद्रीय बैंक के गवर्नरों की प्रथम बैठक बेंगलुरु में कल शुरू हुई। इसी के साथ जी ट्वेंटी की भारतीय अध्यक्षता के तहत वित्त ट्रेक एजेंडे पर चर्चा की शुरुआत हो गई है। वहीं मुंबई में जी ट्वेंटी की डेवलपमेंट वर्किंग ग्रुप की बैठक की शुरुआत भी हो गई है।
सतत विकास के लक्ष्य को हासिल करने के लिए जी ट्वेंटी के डेवलपमेंट वर्किंग ग्रुप की बैठक मुंबई में शुरू हो गई। बैठक सोलह दिसंबर तक चलेगी और इसमें संयुक्त राष्ट्र संघ के अलावा कई अन्य अंतर्राष्ट्रीय संस्थाएं शिरकत कर रही हैं। उद्घाटन सत्र में भारत के शेरपा अमिताभ कांत ने डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन के जरिए विकास लक्ष्य को हासिल करने की बात कही।
We put, we created a sense of competition on performance in these hundred fifteen districts on the strengths of good governance through data. Every citizen of these districts and every politician of these districts knew whether those districts were going up or down. And therefore, there was a huge sense of competition, and because of competition on the basis of data, these districts could improve radically.
Bharat ने बीते आठ साल में जन कल्याण की दिशा में कई उपलब्धियां हासिल की हैं। तकनीक और डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन के जरिए वंचितों तक विकास के लक्ष्य को सुनिश्चित भी किया है। इसके अलावा भारत जलवायु परिवर्तन और मिशन लाइफ के लक्ष्यों को भी जी ट्वेंटी की अध्यक्षता के दौरान बढ़ावा दे रहा है। जी ट्वेंटी की एक और अहम बैठक बेंगलुरु में शुरू हुई। वित्तीय मामलों को लेकर ये पहली बैठक है। बैठक में केंद्रीय बैंक के पदाधिकारी और वित्त मंत्रालय के संबंधित अधिकारियों ने शिरकत की। इस दौरान आर्थिक और वित्त मामलों पर चर्चा हुई। आर्थिक मामलों के सचिव अजय सेठ, भारतीय रिजर्व बैंक के डिप्टी गवर्नर माइकल देवव्रत पात्रा और मुख्य आर्थिक सलाहकार वी अनंत नागेश्वरन भारतीय दल में शामिल रहे। पहले दिन अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय ढांचे में सुधार, वित्त की उपलब्धता को लेकर चर्चा हुई। बैठक के दूसरे दिन अंतर्राष्ट्रीय टैक्स, समावेशी वित्तीय क्षेत्र को लेकर के चर्चा।